हेलो दोस्तों मैं आप एंगलर्य और आछी स्योडियो में आप सभी रोंग के लिए लेकर आए हैं इप पर फिर नवोजर एंटरेंस एक्जाम्त क्लासिक्स मेंटर एबिलिटी में एनलोजी टेस्ट में साध्रिशता परीकषर कुछ्छन पार्ट टू क्योंकि जो मार एनलोजी टेस्ट का टॉपिक है उसमें बहुत सारे कुछन्स हैं तो कुछ कोर्शन से आपके लाउट तो क्लियर नहीं होगे तो इसलिए आज के पार 2 क इस वीडियो में हमें और questions लेकर आये हैं आपके लिए ताकि साइड आउट्स आपके clear हो सके और इस वीडियो में हम ऐसे questions लेंगे जो आपको थोड़े बहुत hard लगेंगे क्योंकि easy questions तो आप खुद कर सकते हैं और इस वीडियो के बाद हम आपको दो topics और बताएंगे दो वीडियो और अप्रोड करेंगे जिसके बाद आपके साइड आउट्स लगबा क्लियर हो जाएंगे तो चोड़े अपना किस देखे इस वीडियो को शुरू करते हैं अब यहां पर मार फॉर्स कुर्शन में देखिए इस तरह से आपरती बनी हुई है इनमें से क्रॉश से कुछ लाइन है दो लाइन है से क्रॉश में दो लाइन है अब यहां पर एक में ग्रतिझ अओं अब देखिए क्या है क्या है कि यह मैट इस तरह से फ्लस हो गया क्रॉस से प्लस हो गया है क्या है यहां पर देखिएर तो मतलब कि अगर हम इसको एंटी क्लॉकवाइस करते हैं तभी एसी आकरिती हमें मिलेगी यह जो अंदर आकरिती बनी हुए इसमें कोई चेंजर्स नहीं चेंजर्स है तो सिर्फ इन दोनों लाइन्स में है और यह देखिए यह प्लस में हो गया और सारे साइन बिलकुल वैस है तो जैसा एंडोभोन है यह हैं वैसा है अगले आकरिती में होगा निकान पर देखिए अब इसमें इसस्ता सी स्कैंटानियहां तो टेक्षा चाई कर देंगे ंबोग दिए देखे पहली बात तो प्लस हो जाएगा और यह अभी इस पहला है तो ऐसे होगा तो यहां एसे आ जाएगा यहां एसे तो मतलब क्या हो जाएगा option A correct answer हो जाएगा हाँ आप anti-clockwise को छोड़ करके clockwise turn करें कलते बिल्कुर करिएगा कि देखे option D में ऐसी आकरिती दी हो यह से आप confused हो सकते हैं यहां पर यहां पर यह त्री डॉट्स है अब यहां पर दीखे अगी आकरिती में यह जो डॉट्टे वह निकल के यहां हो गया है यह वाला यह यहां हो गया है अब देखे इसमें हो क्या रहा है कि जो points है वो anti-clockwise बहुत बहु यहां थोड़ी ना यहां आएगा देखे यहीं पर है अगर इसको रिकालेंगे anti-clockwise बाहर आएगा तो यहां आजाएगा यह है तो यहां नहीं आएगा यहां आएगा दिखे जिस्तर का यहां पर दिया हुआ है तो मतलग कि इनमें points क्या हो है anti-clockwise बहुत कर जा रहे हैं तो ज relationist में वही relationist में भी होगा तो जिब यह वाला point anti-clockwise बाहर निकलेगा तो यहां पहुच जाएगा यह वाला यहां और यह वाला यहां मतलग प्रिकांसर कौन सा होगा option B अब बहुत सुल confused रहेंगे तो D को मार सकते हैं C को मार सकते हैं यह को भी बात सकते हैं तो वह क्या होग होगा तक ब्रूंग होगा क्यों कि दीखें यह antico-wise वहार निकल है clockwise मैं अद नेक्स देखें एक्सर्कल है उपर एक क्या है rectangle है नीचे ट्रींगल है अब इसमें क्या हो रहा है यह गौर से देखें जो नीचे वाली आकृती है वह बाहर वाली आकृती बन जा रही है तेखे तो पर कि अखरिती बन जा रही है अब तो आपको समझ में आ गया होगा इस में समझें नीचे की आखरिती इस तरह से बाहर की अकरिती बन जाएगी ऐसे बीच की आखरिती रहेगी एड सबसे उपशे ओड़ अंदर हो जाएगी मतलब इस तरह से तो option B होगा correct answer दूसरी आखरिती में देखें कि इस तरह से कुछ multiply का sign बना हुआ है ऐसे यहाँ पर है point आगे इसमें हो गया रहा है कि यह जो हमारा sign है दोनों लाइन है वो anti-clockwise 45 degree turn हो जा रहा है तो देखें जब यह इस तरह से है इस तरह से है तो जब यह इस तरह से हो जाएगा और उसे के साथ साथ यह जो point है वो कहां आएगा यहां आएगा आएगा ना तो देखें अभी तो point में कुल चटा हुआ है तो यहां से मतला यहां आज जाएगा तो इस तरह से मस्तिव कि यह anti-clockwise turn हो रहा है आप जो relation इसमें है वह इंशन इसमें भी होगा तो इसमें कोई बात याद रखना है कि यह जो square है वो कहीं पर भी turn नहीं हो रहा है यहांने पता भी कैसे किया क्योंकि यहां कहीं पर भी option में अगर हम square को turn करेंगे तो इस तरह का shape बलेगा जो हमारे option में कहीं पर भी नहीं है तो मतला कि turn क्या होगा सिर्फ यह line हो कि हर जगा square ही है तो जब हम इस पर turn करेंगे तो multiply से plus में हो जाएगा और य तो जैसा कि दौस्त हम आप सभी लोग को बता दे कि 11 अगस्ट 2021 से आपके नवोदय इंट्रेंस एक्जाम होने वाले हैं और जिसकी तयारी के लिए उच्छी पॉब्लिकीशन वालों ने बहुत ही जबचसतर बड़ी अवरक आपके लिए लेकर आई है और इस बुक को पढ सक कर सकते हैं इससे खोस बात यह है कि इसमें आपको जो कंसेप्स दिये हुए हैं जो तोपिक्स हैं जो मैंथ हैं वहो बहुत ही में दिये हुए हैं इस बुक में टोटल आपको 7 प्री 비슷ासित। 6 आपके आइप साथी बाकी सभी अपिक्स हैं नेजे बुक अई statrun को ए कौ इ आपको 250 रूपी कास मिल जाएगी पस आपको Flipkart या जोओन स्नैपडील पड़ पड़ गही डाला है चछु नगोदे विद्याले और आपके सामने वो बुक आजाएगी जिसे आप असानी से अगर आप इस बुक को को बारा मंगाना चाहते हैं तो आपको इस फिंप उसका अगर्स दिखरा होगा तो आप वहां से कोर्या द्वारा असानी से मंगा सकते हैं एक तर निक्स कोशन जिसमें यहां पर एक लाइन बने हुए है उपर ट्रिएंगल और नीचे से मिल्टिप्लाइ का साइड है अगली आकरिती में क्या हो रहा है देखिए कि जो उमारा जो उपर की तरफ आकरिती है वो सबसे बड़ी आकरिती हो जा रही है जो नीचे की तरफ आकरिती है वो उपर चली जा रही है देखिए जैसे कि आपर हुआ है और यहां पर लग गया है एक माइनस अब अगर हम आगे तो यह क्या है यह एक Rectangle है अब यहां सरकल है और यहां पर प्लस है तो अधली अक्रिति में क्या होगा कि जिस प्रकाड इसमें है यह सबसे बड़ी अक्रिति हुजाएगी जो किसमें है यह अक पी तो D में तो ड यह अग तो ब होगा यह तो D Correct अगर आप इसको ना भी देखें तो भी आप असानी से कर सकते हैं तो इस तरह से और इस तरह से और बना हुआ है यह एक एरो बना हुआ है अब यह ओवल ऐसे हो गया यह वैसे हो गया मतलब कि यह 80 क्लॉक्वाइज 90 डिग्री टर्ण कर रहा है तो इसमें पेज़िए 90 क्लॉक्वाइज 90 डिग्री टर्ण करेगा तो ऐसे आएगा आएगा ऐसे तो मतलब कि यह हमारा कौन से करेट आंसर होगा देखिए ए वह नहीं सकता भी बिल्कुल स्ट्रेट है नहीं होगा सी में वी शेप बन गया नहीं होगा तो डी होगा करेट आंसर कितना सिंपल है अब नेक्स डिसमें आपको तोड़ी से कर्षोजन हो सकती है य इसे एक ही माली ची यह शेड़ेट पार्ट है यह शेड़ेट पार्ट है जो अगली आतरती में ऐसे हो गया है तो यह शेड़ेट पार्ट है तो यह ऐसे हो जाये का मतलब इस तरह तो ऐसा कहा है बी में है देखिए इस तरह से बी में है या तो सी में है तो या तो बी हो गय कि अगर यह इस तरह से है तो ऐसे करेंगे हम तो यह ऐसे ही बनेगा मतलब बी होगा या डी होगा अब यह आपर देखिए शेड़ पार्ट है तो शेड़ पार्ट का मतलब ऊपर वाला शेड़ पार्ट और चाहिए इसमें शेड़ पार्ट है ना कि इसमें तो करेक्टा उप् यह है आपको थोड़ा सा हड लगीगा एक ट्रैंगल है धसके इसकी अंदर सरकल हो वो गया है कायम ने वे ऊट्राह बन गया है ब्लस अब क्या होगा इसमें भी जो छोटा सा यह जो lavender बना क्यों करें तो इस तरह से हो गया करtså support का ओल यह करेंगल जैसे कर दुद only यहांब गयोगा है अंदर वाली आखरती से यहां परो envisioned alluts जोंग कर दीता है तो आपको देखी गया होगा तो यहां पर Dim champagne हुगा तो इस तरह से हो गया तो यह चार कोश्चन्स भी हमने देख लिए तो एनलोजी टेस्ट के यह भी कोश्चन्स होते हैं कपी तो अम्हें दें भी नेक्स ट्रॉपिक में तब तक के लिमिस से भी दूस्तों को में तरह से जैहिन जै भारत